Welcome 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 guys, welcome back to your own channel Options Guide. तो स्वागत है आपका एक और शानदार डेली मार्केट वीडियो में, जिसमें हम जानेंगे आज हमने ओवरऑल इंट्राडे कैसी मार्केट देखी। आज हमारी वीकली एक्सपायरी थी, कंटिन्यूस मार्केट में एक हमें ट्रेंड देखने को मिल रहा था, लेकिन आज की अगर बात करें तो मार्केट में हमें बोथ साइड मूव्स देखने को मिले। इंपॉर्टेंट लेवल्स को मार्केट ने होल्ड किया। कल जो एनालिसिस डिस्कस किया था उसके बारे में बात करेंगे एंड आगे के लिए भी जानेंगे कि फ्राइडे यानी कल आप कैसे ट्रेड बना सकते हैं, क्या इंपॉर्टेंट लेवल्स होंगे और कैसे मार्केट वर्क कर सकती है। तो बहुत ही मज़ेदार डिटेल वीडियो होने वाली है, पूरी वीडियो ज़रूर देखें। तो चलिए एनालिसिस पार्ट पे आते हैं। सबसे पहले करते हैं bank Nifty का एनालिसिस। ओवरऑल आप देखिए bank Nifty में हमने क्या डिस्कस किया था कल, क्लियर कट आपको बताया था कि हमें एक ब्रेकआउट मिला है bank Nifty में। पोजिशनली हमने बात की थी bank Nifty में हमें ब्रेकआउट मिला है और क्या एक्सपेक्टेड था हमें। एंड ब्रेकआउट के बाद मार्केट में यहाँ पे डिप आना चाहिए एग्जैक्टली थर्टी सिक्स नाइन हंड्रेड, ये सपोर्ट लेवल का वर्क करेगा। आप पहले एज अ रेजिस्टेंस था, यहाँ से अच्छा मेजर डिप भी देखने को मिला था अगर हम यहाँ पे बात करें तो। लेकिन कल जब ब्रेकआउट मिला उसके बाद हमने कहा था यहाँ पे एक बार डिप आएगा और वहाँ पे एक बहुत परफेक्ट एंट्री बनती है आपके लिए थर्टी सिक्स थाउजेंड नाइन हंड्रेड पे। और आज का डे लो देखेंगे तो एग्जैक्टली यही लो बनाया और यहाँ से हमें बाउंस बैक देखने को मिला है। तो अच्छी चीज़ क्या हुई है मार्केट में, ये लेवल टेस्ट भी हो चुका है और मार्केट ने इस लेवल को होल्ड भी किया है। दो आज की ओवरऑल इंट्राडे कैंडल रेड बनी है, लेकिन मार्केट ने लेवल को होल्ड किया है। तो अभी भी अपसाइड टारगेट्स ओपन है। और आपको क्या बताया हमें, कहाँ तक अब ट्रेंड जाता हुआ दिख रहा है bank Nifty में, कहाँ तक ये अप ट्रेंड जाता हुआ दिख रहा है, thirty eight thousand one twenty level. ठीक है, ये हमने कल पोजिशनली बात की थी। तो काइंड ऑफ ऐसे ही मार्केट ने वर्क किया पोजिशनली। अभी भी हम बुलिश है bank Nifty में। इंपॉर्टेंट लेवल मार्केट ने टेस्ट भी किया एंड उसे होल्ड भी किया और वहाँ से अच्छा बाउंस बैक भी देखने को मिला। ठीक है, तो पोजिशनली अभी भी बुलिश व्यू पॉइंट है। इंट्राडे मार्केट की बात करते हैं अब कि इंट्राडे मार्केट में कैसे वर्क हुआ एंड कल कैसे मार्केट वर्क कर सकती है इंट्राडे में, उसकी बात करते हैं। ठीक है, तो अब ये हमारा bank Nifty का चार्ट है। मॉर्निंग में ओपनिंग तो काइंड ऑफ पॉजिटिव हुई थी, लेकिन उसके बाद कंटिन्यूस फॉल देखने को मिला। थर्टी सेवन फोर हंड्रेड यहाँ पे रेजिस्टेंस लेवल था, इसके अबव हमारा कॉल का ट्रेड था, तो यहाँ पे ट्रेड तो कोई था नहीं। मॉर्निंग में ऑलमोस्ट इसके बिलो ही मार्केट ने यहाँ रेजिस्टेंस फेस की और वहाँ से क्लियर कट डाउन मूव देखने को मिला। बहुत शार्प सेल ऑफ देखने को मिला। कहाँ तक देखिए, यहाँ पे हमारा एक और सपोर्ट था एक्सपायरी के लिए, हमने आपको क्लियर कट बताया था। मेजर लेवल यही था थर्टी सिक्स नाइन हंड्रेड। पोजिशनल चार्ट पे हमने बात भी की थी, इंट्राडे लेवल भी था। कल भी आपको बताया था डेली टाइम फ्रेम चार्ट पे कि ये इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल है, एक बार यहाँ डिप आके बाउंस आना चाहिए इंट्राडे। लेकिन हमारा यहाँ पे एक और सपोर्ट था, यहाँ पे लेवल था थर्टी सेवन थाउजेंड।
ठीक है। लेकिन इतनी शार्प कैंडल बनी है, आप देखिए clear cut market first time ही इस लेवल को होल्ड नहीं करती। हमने ट्रेड डिस्कस किया था कि 37,000 पे आपको मार्केट में लॉन्ग्स बनाने, लेकिन आप देखिए क्या शार्प कैंडल बनी है। तो क्लियर कट इस कैंडल से लेवल ब्रेक हो चुका था एंड उसके बाद बहुत ज़्यादा दूर नहीं था लेवल, तो आप क्लियरली फर्स्ट टाइम वेट कर सकते थे ट्रेड का एग्जैक्टली नेक्स्ट लेवल तक 36,900 वही देखने को मिला। 36,900 पे मार्केट बेस बनाती है, वहीं डे लो बनता है और वहाँ से रिवर्सल देखने को मिलता है। आप देखिए वहाँ से क्या डिसेंट बाउंस देखने को मिलता है। फर्स्ट टाइम लेवल ने वर्क नहीं किया, लेकिन ये लेवल था, हमने आपको बताया था एक्सपायरी में वर्क करता है। आप देखिए दोबारा मार्केट लेवल्स को टेस्ट कर रही है, सपोर्ट ले रही है यहाँ पे, यहाँ पे फिर लेवल को टेस्ट कर रही है और पूरा टाइम मार्केट लेवल पे सपोर्ट ले रही है। एंड जो हमने ट्रेड डिस्कस किया था, आपको दिख रहा है मार्केट यहाँ लेवल पे सपोर्ट ले रही है। जो ट्रेड भी डिस्कस किया था कि यहाँ पे लॉन्ग्स बनाने हैं जब मार्केट यहाँ पे सपोर्ट ले, और क्लियर कट रैली टारगेट 200 पॉइंट्स का था, परफेक्टली टारगेट अचीव होता है। और यहाँ फिर मार्केट आप देखिए कोई क्लियर कंफर्मेशन नहीं मिल रही है, कैंडल ब्रेक कर रही है, फिर कंफर्मेशन नहीं मिली, फिर लेवल तक आ गई, फिर कैंडल ब्रेक कर रही है, फिर मार्केट में फॉल आ गया, फिर कैंडल ब्रेक कर रही है और फिर मार्केट में फॉल आ गया। तो ये लेवल ब्रेक होने की कहीं भी हमें कंफर्मेशन नहीं मिली। यहाँ पे पूरा टाइम यहाँ लेवल एज अ रेजिस्टेंस का वर्क कर रहा था और वहाँ से फिर डिप देखने को मिला और डिप में फिर से लेवल, इसीलिए 37,000 लेवल भी आपको बताया था। 36,900 तो मेजर लेवल था ही, हमने क्लियर कट डिस्कशन की थी, बहुत टाइम से डिस्कशन कर रहे हैं इस लेवल की तो। लेकिन एक्सपायरी वाले दिन जो लॉजिक समझाया था, जो आपको लेवल बताया था, फर्स्ट टाइम ज़रूर ब्रेक हुआ शार्प कैंडल से, क्योंकि उस टाइम ये लेवल टेस्ट करना था मार्केट को। लेकिन उसके बाद हर बार देखिए मार्केट इस लेवल को होल्ड कर रही है, फिर से मार्केट ने यहाँ सपोर्ट लिया और यहाँ से बाउंस बैक देखने को मिला और डे एंड में मार्केट काइंड ऑफ यहाँ फ्लैट क्लोज हुई। ओवरऑल देखेंगे कल से नेगेटिव क्लोजिंग देखने को मिली है, लेकिन इंपॉर्टेंट चीज़ मार्केट ने इस लेवल को होल्ड किया है और जो ट्रेड डिस्कस किए थे परफेक्टली लेवल्स ने वर्क किया। 36,900 लेवल भी डिस्कस किया था कि यहाँ मिले मार्केट आपको लॉन्ग्स बनाने, यहाँ एक बार टेस्ट करना चाहिए मार्केट को और फिर मार्केट को बाउंस बैक करना चाहिए, उसने परफेक्टली वर्क किया। और आप 37,000 लेवल देखिए, first time, second time, third time perfectly market यहाँ वर्क कर रही है और जो हमारा टारगेट था वो भी अचीव हुआ। तो परफेक्ट डे था अगर आपने हमारा सेटअप फॉलो किया होगा कल का। तो ये आज की इंट्राडे मार्केट थी, लेकिन अब क्वेश्चन आता है कि आगे कैसी मार्केट देखने को मिल सकती है, क्या इंपॉर्टेंट लेवल्स होंगे और कैसे आपको ट्रेड्स बनाना है कल। तो चलिए अब कल के लिए लेवल्स डिस्कस करते हैं और कैसे आपको ट्रेड्स बनाने हैं। तो इमीडिएट सपोर्ट तो आपको पता ही होगा, 37,000 सिर्फ आज के लिए लेवल था क्योंकि आज हमारी एक्सपायरी थी। कल भी समझाया था ये सिर्फ आज के लिए लेवल है, ओवरऑल लेवल यही रहेगा 36,900।
कल के लिए भी पहला सपोर्ट यही है और जब तक ये ब्रेक नहीं हो रहा है मार्केट हमारे लिए बुलिश ही है। कोई भी डिप यहाँ पे दोबारा मिलता है आपको बाय करना है, यहाँ पे कॉल्स में एंट्री बनानी है। अच्छा सपोर्ट है, अच्छा डिसेंट सपोर्ट है यहाँ पे थर्टी सिक्स नाइन हंड्रेड पे कॉल्स में एंट्री बनानी है अभी भी। तो पहला ट्रेड भी आपको क्लियर हो चुका है और पहला सपोर्ट लेवल भी क्लियर हो चुका है। थर्टी सिक्स नाइन हंड्रेड कोई भी डिप आए सपोर्ट लेवल है पहला, यहाँ पे आपको बाइंग करनी है, कॉल्स में एंट्री करनी है। टारगेट थ्री हंड्रेड पॉइंट्स का थर्टी सेवन थाउजेंड टू हंड्रेड, ये हमारा पहला ट्रेड बनता है। और रेजिस्टेंस लेवल क्या हो चुका है पहला थर्टी सेवन थाउजेंड टू हंड्रेड। इसके बाद नेक्स्ट रेजिस्टेंस थर्टी सेवन थाउजेंड फोर हंड्रेड, ये लेवल तो कल भी अपडेट किए थे। इसके बाद फर्दर लेवल क्या है, बाद जो नेक्स्ट लेवल है वो अब है थर्टी सेवन थाउजेंड सिक्स फिफ्टी। तो ये तीनों रेजिस्टेंस लेवल है। अपसाइड का ट्रेड कब बनाना है? अपसाइड का ट्रेड थर्टी सेवन फोर हंड्रेड के ब्रेकआउट के बाद बनाना है। सेकंड जो सेकंड कॉल में एंट्री बनेगी और टारगेट यहाँ पे भी डिसेंट है टू फिफ्टी पॉइंट्स का, टारगेट होगा थर्टी सेवन थाउजेंड सिक्स फिफ्टी। तो दो कॉल्स की एंट्री ही डिस्कस कर रहे हैं अभी भी bank Nifty में। Bank Nifty में ये लेवल है और ऐसे आपको ट्रेड बनाना है। अब बात कर लेते हैं Nifty की, इंट्राडे कैसे मार्केट थी और कैसे ट्रेड बनाना है। अब देखिए ये जो Nifty का चार्ट दिख रहा है, यहाँ पे जो लेवल्स हैं वो डिफरेंट है और आज के एक्सपायरी के लिए जो लेवल्स थे वो अलग थे, क्योंकि एक्सपायरी के लिए एवरी फिफ्टीज़ लेवल पे मार्केट वर्क करती है। तो एक बार देख लेते हैं कि जो आपको कल लेवल्स बताए थे उन पर मार्केट ने कैसे वर्क किया है। यहाँ भी गैप अप ओपनिंग हुई, ठीक है, अच्छी गैप अप ओपनिंग हुई। यहाँ पे गैप अप ओपनिंग हुई लेकिन मॉर्निंग से ही सेल ऑफ देखने को मिला, क्लियर कट डाउनफॉल देखने को मिल रहा है, ठीक है। फिर बाउंस आया, वो भी सेल हुआ और फिर लोअर साइड आया। अब यहाँ पे इंपॉर्टेंट सपोर्ट था। यहाँ मार्केट कैसे वर्क कर रही है एक बार आपको क्लियर दिखे इसलिए मैं दिखा देता हूँ। देखिए फर्स्ट कैंडल ब्रेक करती है, उसके बाद फॉलो अप कैंडल नहीं बनी और मार्केट दोबारा लेवल के अबव आ गई। फिर एक कैंडल ब्रेक करती है, फिर मार्केट में फॉलो अप कैंडल नहीं बनी और फिर, और फिर वहाँ से रिवर्सल देखने को मिला, ठीक है, रिवर्सल देखने को मिला। नेक्स्ट लेवल यहाँ पे क्या था, सेवनटीन फोर फिफ्टी, यहाँ तक गई मार्केट सेवनटीन फोर फिफ्टी तक, वहाँ पे रेजिस्टेंस फेस की। ये सिर्फ आज के लिए इंट्राडे लेवल था, सेवनटीन फोर फिफ्टी ओवरऑल लेवल नहीं था, आपको याद होगा। यहाँ फिर मार्केट डिप देखने को मिलता है, फिर बाउंस में काइंड ऑफ यहीं मार्केट रेजिस्टेंस फेस करती है एंड फाइनली जब ये लेवल ब्रेक होता है तो फिर हमें क्लियर कट अप मूव देखने को मिलता है, ठीक है। सेवनटीन फाइव हंड्रेड भी इस बार काइंड ऑफ मार्केट ब्रेक करती है, लेकिन सेवनटीन फाइव फिफ्टी तक मार्केट नहीं गई। ऐसा क्या रीज़न था, ठीक है। यहाँ तो कोई रेजिस्टेंस लेवल दिख भी नहीं रहा है, फिर मार्केट ने यहाँ क्यों रेजिस्टेंस ली? देखिए ये लॉजिक भी हमने आपको कई बार समझाया है। मॉर्निंग में अगर मार्केट कोई डे हाई या डे लो क्रिएट करती है और दोबारा उस लेवल को टेस्ट करने आती है तो वो सपोर्ट या रेजिस्टेंस का वर्क करता है। तो ये लेवल कहाँ से आया था? मॉर्निंग में मार्केट ने यहाँ पे ही डे हाई बनाया था, इसीलिए हमें मार्केट यहाँ रेजिस्टेंस फेस करती हुई दिखी और यहाँ से हमें डिप देखने को मिलता है। डिप में आप देखिए ये फिर लेवल फिर से एज ए रेजिस्टेंस का वर्क कर रहा है एंड 17450 ये बार बार लेवल वर्क करता हुआ दिखा आज। ओवरऑल लेवल नहीं था लेकिन इंट्राडे लेवल था और आप देखिए बार बार मार्केट में वर्क कर रहा है आज। यहाँ पे भी देखिए रेजिस्टेंस फेस कर रही है मार्केट, यहाँ रेजिस्टेंस फेस कर रही है, यहाँ एज अ सपोर्ट का वर्क कर रहा है और यहाँ से अच्छा डिसेंट बाउंस बैक देखने को मिला। डे एंड में 17500 के जस्ट अबव मार्केट क्लोज हुई है। तो ये ओवरऑल इंट्राडे मार्केट थी जहाँ बोथ साइड मूव देखने को मिला। आज कोई ट्रेंडिंग मार्केट नहीं थी। बात हुई इंट्राडे मार्केट की। अब कल के लिए बात करते हैं ओवरऑल हमारे जो लेवल्स हैं कल के लिए, कल कैसे ट्रेड बनाने Nifty में उनकी बात कर लेते हैं। तो ये है हमारा Nifty का चार्ट, ठीक है। कल के लिए लेवल्स सपोर्ट 17500, अब काइंड ऑफ सपोर्ट है, इसके जस्ट अबव हमारी क्लोजिंग आई है, तो ये काइंड ऑफ हमारा फर्स्ट सपोर्ट लेवल हो जाता है। इसके बाद lower side important support zone है 17410 से 17430, ये इंपॉर्टेंट सपोर्ट जोन है। और इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस कहाँ है 17,600। तीन ही लेवल्स बता रहे हैं कल Nifty में। 17,500 इमीडिएट सपोर्ट, मेजर सपोर्ट यहाँ पे है और मेजर रेजिस्टेंस है 17,600। तीन लेवल्स हैं कल के लिए सब Nifty में। ट्रेड कैसे बनाने हैं, ट्रेड कोई डिप मिले इस जोन तक बाय करो, ठीक है। इस जोन के आसपास मार्केट मिले, यहाँ पे डिप मिले, यहाँ पे काइंड ऑफ सपोर्ट का वर्क करे, बाय करो, कॉल्स में एंट्री करो 17,500 टारगेट के लिए। पुट में एंट्री कब करेंगे? पुट में अगर मॉर्निंग में 17,500 ब्रेक होता है लोअर साइड, तो जहाँ पे बाय करना है वहाँ तक के लोअर साइड टारगेट के लिए पुट में एंट्री करो, 70 पॉइंट का टारगेट है। तो पुट में एंट्री 17,500 ब्रेक होने के बाद करनी है इस टारगेट के लिए। कॉल में एंट्री डिप को बाय करना है, यहाँ पे डिप आएगा मार्केट में तो आपको बाय करना है। और ये एक मेजर रेजिस्टेंस लेवल है, तो इसके आसपास भी आप पुट्स में एंट्री कर सकते हैं। 17,600 लेवल के आसपास भी मेजर रेजिस्टेंस है, तो अपसाइड जाए तो पुट्स में एंट्री, यानी रैली आए तो सेल करना है, डिप आए तो बाय करना है। और मिड में भी क्या ट्रेड बनेगा वो भी हमने आपको बता दिया, तीन ट्रेड। ये आज का सिंपल सा एनालिसिस था, होप आपको समझ आया होगा। कोई डाउट्स है कमेंट सेक्शन में कर सकते हैं। तो ये थी आज की और वीडियो, होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। जाते जाते वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि डेली आप ऐसे वीडियो मिस ना करें। तो आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much, bye bye, take care.